अपसे पहले बात करेंगे इस वक्त की बड़ी और एम खबर की बड़ी खबर आपको बता दे प्रियंका चतरवेदी का कॉंग्रेस से इस्तिफा जी हाँ कॉंग्रेस इस्तिफा दे दिया है और शिफसेना में वो शामिल हो चुकी है बड़ी खबर आपको बता दे शिफसेना बड़ी ख़़एधि का ह convene और पर्यांका चतुरवेधि, बड़ी ख़बर आपको बतादे, प्रयांका चतुरवेधि का अबी कुछी दिन पहले उन्होंने ये आरोप लगाय था कि पार्टी में गूंदों को तरजी दी जाती है यह कहना था प्रियंका चतुरवेदी का और उसके ठीक कुछी दिन बाद उनका यह इस्तिफा यह दर्शाता है कि उनका पहले से ही मन था कि वो कॉंग्रेस से इस्तिफा दे दे लेकिन अब देखना होगा कि क्या कुछ इस पर आके समीकरन बनेंगे क्या कुछ बातें निकल कर सामने आएंगे की सेवा में शुरूआत नहीं करूं तो मुंबाइकर होने के नाते अपने आपको फेल कर रही हूँ अब सब्सक्राइब को मेरा बहुत-बहुत नमश्कार श्री उद्दव जी अधित्य जी और सुभाज जी में आज मुझे इतने से इमान परिवार के रूप में परिवार के सदाथ्या है उसा बहुत अभारी हो ण्री कि अज्वाजी जाएयर तो चान्याओड़ें पिधा रिपल्ट टॉक टीम therapy also took it to a next level but there never my that if that decision did not have come my way it will lead to any bitterness that was never the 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 has been talk about women empowerment when we talk about women safety when we talk about women's issues we have to live by ते बिचस अबसरे को दोर्सेतु नहां कर दो एक आउमने हाँ आउबस्टा इस अशल यंजयों कि अवाल इस्ट्रा इस था और मिया प्याय राँटना पेश्टा ज़िए सब्सक्राइब ऑन अबस्क्राइब साउबसिट में इस्ट्राइब जोगिए में पर असली यस्ट्त तो आपको बतागे प्रियंका चत्रवेदी ने कुछी दिन पहले यारोप लगाया था कि पार्टी में गुंडों को तरजी दी जाती है और जिस परकार से अभी आप सुन रहे हैं शुवसेना में शामिल हो चुकी है प्रियंका चत्रवेदी और उन्होंने उदव ठाकरे शु पर आपको बतादे प्रियंका चत्रवेदी ने लोकसभा चुनाव अभी चले हुए हैं और ऐसे में उनका ये फैसला एक बड़ा फायदा और एक बड़ा नुकसान भी दोनों पार्टियों के लिए हो सकता है